नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NEXT9NEWS में और मैं हूं आपके साथ राकेश कुमार। इस समय देखिए अखिलेश यादव पर मुश्किलों का पहाड़ टूट पड़ा है। जिस तरीके से वो टिप्पणी करते हैं, वो बयानबाजी करते हैं और उन्होंने बयानबाजी किनके खिलाफ करी है जरा वो भी सुनिए। दरअसल उन्होंने बयानबाजी इस बार करी है यहाँ पर अ, akash anand को लेकर के मायावती के खिलाफ। आपको पता होगा कि अ, दर्शकों जिस तरीके से akash anand को यहाँ पर पार्टी के को कोऑर्डिनेटर पद और यहाँ पर पार्टी प्रमुख के पद से हटाया गया, उसके बाद जो तमाम जो राजनीति है वो काफ़ी गर्मा गई थी और जिस तरीके से यहाँ पर akash anand को दरकिनार किया गया था, इससे लेकर काफ़ी सियासत भी देखने को मिल रही थी। और वहीं इन सब के बीच अखिलेश यादव भी पीछे नहीं हटे। इन सब के बीच अखिलेश यादव ने भी यहाँ पर अ, akash anand को लेकर के बहुत बड़ी बातें कर दी। उन्होंने मायावती पर सीधा सीधा आरोप लगाया और अ, ये कहा कि ये सब चीज़ें जानबूझकर पी- चीज़ें की जा रही है। जिस तरीके से akash anand यहाँ पर आगे बढ़ रहे थे, यहाँ पर मायावती ने जानबूझकर इस तरीके से राजनीति रची है कि उन्हें आगे लाकर उन्हें पीछे ढकेला गया है। तो कहीं ना कहीं ये अ, पार्टी की गलत मानसिकता को द, द, अ, दर्शाता है, यहाँ पर पार्टी की गलत विचारधारा को दर्शाता है। और उसके बाद क्या होना था, जिसका उसके बाद इसका जवाब देते हुए यहाँ पर मायावती ने अ, उन्हें फटकार लगाई है, ऐसी फटकार लगाई है कि आप भी सुनकर हैरान रह जाएंगे। उन्होंने अ, साफ शब्दों में कहा है कि आप हमारे अ, कामों को लेकर के, हमारे पार्टी के अंदरूनी मामलों को लेकर के यहाँ पर दखलंदाजी बिल्कुल भी ना करें और हमारी पार्टी ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेगी कि हमारी पार्टी के अंदर अगर अंदरूनी चीज़ें चल रही है और अंदरूनी चीज़ें हो रही है तो इसे लेकर के कोई राजनीति करे तो ये हमें बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उन्होंने और भी बहुत सारे अ, शब्दों में उन्हें घेरने की कोशिश की और साथ ही उन्होंने ट्वीट के माध्यम से भी बहुत कुछ चीज़ें साझा करी है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि आज समाजवादी पार्टी का च- चरित्र और जो चेहरा है वो दलित विरोधी बन चुका है। आपको अपने पहले यादव यादवों के लिए अ, काम करना चाहिए। हम दलितों के बारे में आप ना सोचें ना समझें, यही आपके लिए मेहरबानी होगी, क्योंकि आप दलितों का कभी हित नहीं चाहेंगे और आप यादव का भी हित नहीं चाहेंगे। क्योंकि आज जिस तरीके से यादव यहाँ पर अ, जिस तरीके से मजबूर मजबूरी का ज़िंदगी जी रहे हैं, कहीं ना कहीं उसके जिम्मेदार भी आप ही है। तो पहले आप यादवों की चिंता करें, उसके बाद यहाँ पर हमारे बीच कहिएगा या कुछ भी बोलिएगा। उन्होंने धड़ाधड़ तीन अ, ट्वीट कर डाल डाले और यहाँ पर अ, सीधा साधा यहाँ पर उन्हें घेरने की कोशिश करी है। देखिए दर्शकों, इस समय akash anand काफ़ी चर्चा का विषय बन चुके हैं और यहाँ पर akash anand को लेकर के देखिए जो राजनीति है वो काफ़ी ज़्यादा गरमाई हुई दिखाई दे रही है और इन और इन्हीं सब के बीच यहाँ पर अखिलेश यादव ने भी यहाँ पर राजनीति करते हुए यहाँ पर मायावती को घेरने की कोशिश करी थी, लेकिन मायावती ने उन्हें ही घेर दिया। तो दोस्तों, कैसी लगी ये तमाम जानकारी आप हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइएगा और फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। देखते रहिए NEXT9NEWS। आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद।